अब जो हम करने जा रहे हैं उसमें हमारे पास एक इमेज दिख रही है आपको ऐश्वर्या राय की। इस इमेज की हमें बहुत सारी कॉपी चाहिए। कई बार आप फोटो खिंचाने जाते हैं तो बोलता है भैया मैं एक आपकी पिक दे दीजिए, उसकी मैं 40 फोटो बना दूँगा या 36 फोटो बना दूँगा या 50 फोटो बना दूँगा। तो किस तरीके से बनाता है, क्या तरीका है कि एक पिक्चर को आप बहुत सारी पिक्चर्स में कन्वर्ट कर सकते हैं? तो इसके लिए कुछ शॉर्टकट कीज की जरूरत होती है जो मैं बताता हूं। इसके लिए जो मुझे शॉर्टकट कीज चाहिए उसमें मुझे चाहिए कंट्रोल प्लस टी, जो कि आपकी रिसाइज के लिए यूज होगी। फिर मुझे चाहिए alt plus control plus T, जो कि मुझे डुप्लीकेट के लिए चाहिए। और फिर मुझे चाहिए shift plus control shift control alt plus T, यानी रिपीट एक्शन के लिए। तो ये तीन की यूज करनी होती है, कंट्रोल प्लस टी रिसाइज के लिए कि आपको कौन सा साइज रखना है, alt plus control T duplicate के लिए, और शिफ्ट कंट्रोल ऑल्ट टी ये होती है आपकी रिपीट एक्शन के लिए। तो चलिए मैं इनको यूज करता हूं और आपके सामने प्रैक्टिकल करके दिखाता हूं सिंपल वे में। तो सिंपल मैंने पहले रिसाइज का दिखाता हूं, कंट्रोल टी किया मैंने, तो कंट्रोल टी से ये देखिए रिसाइज मैं अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकता हूं कितनी भी, जस्ट मुझे एंटर करना है। तो मैं ये एक साइज रख रहा हूं और जस्ट एंटर कर रहा हूं, तो ये मैंने कंट्रोल टी यूज करके रिसाइज कर लिया। अब मैं क्या कर रहा हूं, ऑल्ट कंट्रोल टी, जो कि मैंने बताया आपको, ऑल्ट कंट्रोल टी किया और इस पिक को या तो आप एरो से या माउस से किसी से भी साइड में उठा लें, ये एडजस्ट कर लें, ठीक है। देन एंटर करें। एंटर करने के बाद आपने ऑल्ट कंट्रोल शिफ्ट टी का यूज करना है, जो कि रिपीट एक्शन के लिए मैंने बताया आपको। ये देखिए, तो ये रिपीट एक्शन में आ गया, ठीक है। तो रिपीट एक्शन आने के बाद आप जब आपने देखा कि यार रिपीट एक्शन में आ गई है और यहां पर आपके पास डिफरेंट डिफरेंट लेयर्स भी बन गया। ये देखिए डिफरेंट डिफरेंट लेयर्स बन चुके हैं। देखिए कितनी लेयर बन गई है, पांच कॉपियां। अब इन सबको आपको एक में कन्वर्ट करना है, तो उसके लिए एक शॉर्टकट की है कंट्रोल सीटीआरएल प्लस ई, जो कि यूज होता है मर्ज के लिए। मर्ज क्या करनी है, लेयर्स, ठीक है। तो सीटीआरएल प्लस ई यूज कर रहा हूं मैं, मैंने कंट्रोल ई किया, ये देखिए, आप देख सकते हैं मेरे किस तरीके से मर्ज होती जा रही है। तो लेयर वन बैकग्राउंड हमेशा हम खाली रखते हैं। अब सिंपल वही यूज़ करना है मुझे ऑल्ट कंट्रोल टी तो मैंने ऑल्ट कंट्रोल टी का यूज़ किया, इस पिक को नीचे की तरफ़ खींचूँगा, इसे भी मैं एडजस्ट कर दूँगा, एंटर, फिर ऑल्ट कंट्रोल शिफ्ट टी। ये देखिए, अभी जब आप देख रहे हैं तो ये कुछ इमेजेस मेरी आउट हो चुकी है, यानी कुछ पिक्चर्स बाहर की तरफ़ निकल रही हैं, हाफ़ फेस दिखाई दे रहा है, राइट वाला या नीचे वाला, इनको एडजस्ट करना है। तो पहले कंट्रोल ई कीजिए, मर्ज कर लीजिए अपनी लेयर्स को। तो लेयर वन तक मैंने मर्ज कर लिया। उसके बाद आपको पता ही है रिसाइज किससे करते हैं हम, कंट्रोल टी से। तो मैंने कंट्रोल टी किया, पर्टिकुलर तरीके से मैं इसको रख लेता हूँ ताकि मेरी इमेजेस मेरे पेज पर आ जाए, और ये ले लिया मैंने और जस्ट एंटर कर दिया। तो इस तरीके से आप एक इमेज को बहुत सारी इमेजेस में कन्वर्ट कर सकते हैं। आप जस्ट आपने प्रिंट करना है, प्रिंट करने के साथ इसकी कटिंग करके आप दे सकते हैं। तो आप बन गए ना प्रो, प्रोफेशनल बिल्कुल फोटोग्राफर, ठीक है। <laughs> एक इमेज की आप डिफरेंट डिफरेंट कॉपियाँ बना के दे सकते हैं।